नमस्कार, स्वागत है आपका SPN9NEWS में। मैं हूं आपके साथ श्रुति। नागरिकता संशोधन बिल जब से लोकसभा में पास हुआ है तब से देश में बवाल मचा हुआ है। कई लोग इसके पक्ष में हैं तो कई लोग इसका विरोध कर रहे हैं। बता दें आपको कि पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बांग्लादेश के गैर मुस्लिम शरणार्थियों को नागरिकता देने वाला बिल लोकसभा में पास हो चुका है। सोमवार और मंगलवार की दरमियानी रात बारह बजकर चार मिनट पर लोकसभा में ये बिल 80 के मुकाबले 311 वोटों से पास हो गया। इस दौरान कुछ गैर एनडीए दलों ने भी मतदान के दौरान बिल के पक्ष में वोटिंग की, लेकिन इस बिल पर मोदी सरकार की असली परीक्षा राज्यसभा में है। नागरिकता संशोधन बिल को संसद के ऊपरी सदन में बुधवार को पेश किया जाना है, यानी कि आज लोकसभा की तरह यहाँ एनडीए के पास बहुमत तो नहीं है, लेकिन फिर भी ये लग रहा है कि मोदी सरकार इसको राज्यसभा से भी पास करवाने में कामयाब हो जाएगी। ठीक वैसे ही जैसे 370 हटाने और तीन तलाक से जुड़े विधेयक को राज्यसभा से पास करवाने में सफल रही थी, लेकिन बिना बहुमत के कैसे संभव होगा ये? आइए समझते हैं कि क्या है राज्यसभा का गणित। और यहाँ पर इस बिल को पेश जब किया जाएगा तो इसकी परीक्षा में मोदी सरकार पास होती है या नहीं। राज्यसभा में एनडीए का समीकरण बताते हैं आपको। एनडीए के सबसे बड़ी पार्टी BJP के राज्यसभा में तिरासी सांसद हैं, वहीं जेडीयू के छह, शिरोमणि अकाली दल के तीन, रामदास अठावले वाली रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का एक, जबकि अन्य दलों के तेरह सदस्य हैं। इस तरह एनडीए के राज्यसभा में 106 सांसद हैं। यानी कि पूरे गणित को बताने के बाद, पूरे समीकरण को बताने के बाद यहाँ पर निष्कर्ष निकालेंगे। वहीं अब बताते हैं कि ऊपरी सदन में यूपीए का समीकरण क्या कहती है। उधर विपक्षी पार्टियों के गठबंधन यूपीए में कांग्रेस के सबसे ज्यादा छियालीस सांसद हैं, वहीं डीएमके के पांच, एनसीपी और आरजेडी के चार चार सांसद हैं। इनके अलावा अन्य यूपीए सहयोगियों के तीन सांसद हैं, यानी यूपीए के पास कुल बासठ राज्यसभा सांसद हैं। अब चलिए बताते हैं जो ना एनडीए में है ना यूपीए में। कुछ पार्टियां ऐसी भी हैं जो ना एनडीए में शामिल हैं और ना ही यूपीए में। मुद्दों और समय के हिसाब से ये दल अपना फैसला करते रहते हैं। जैसे टीएमसी जिसके तेरह सांसद हैं, इसके अलावा एसपी के नौ, टीआरएस के छह, सीपीएम के पांच, बीएसपी के चार और आप के तीन सांसद हैं। इनके अलावा जम्मू कश्मीर की पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती की पीडीपी के दो, सीपीआई का एक और जेडीएस का भी एक सांसद है। इन्हें मिलाकर चवालीस सांसदों का आंकड़ा हो, आंकड़ा होता है। मौजूदा सियासत देखते हुए इनका citizenship amendment bill का विरोध करना तय है।
अब बात करते हैं वो दल जो बिल को समर्थन दे सकते हैं। एनडीए या यूपीए दोनों में से किसी का हिस्सा नहीं होने वाली कुछ और भी पार्टियां हैं जो बिल को अपना समर्थन दे सकते हैं। इनमें ए आई ए डी एम के के ग्यारह, बीजेडी के सात, वाईएसआर के, कांग्रेस पार्टी के दो और टीडीपी के दो सांसद शामिल हैं। हाल ही में BJP से नाता तोड़ चुकी शिवसेना के तीन सांसद हैं जो नागरिकता विधेयक के पक्ष में वोटिंग करेंगे। पार्टी ने लोकसभा में भी बिल का समर्थन किया है, साथ ही तीन और सांसद समर्थन दे सकते हैं। इन सबको मिला दिया जाए तो कुल आंकड़ा 28 सांसदों तक पहुंचता है। अब बात करते हैं बारह नामित सांसदों के वोट काफी अहम है। जी हाँ, इस स्थिति में जहां एक एक वोट कीमती है, राज्यसभा के बारह नामित सदस्यों का मत काफी अहम होगा। इनमें से आठ सांसद BJP में आ गए हैं, बारह से ग्यारह एनडीए के पक्ष में, जबकि बाकी एक सांसद यूपीए के पक्ष में वोटिंग कर सकते हैं। तो कौन किस पर पड़ेगा भारी, अब पूरा हिसाब लगाते हैं। सारे आंकड़ों को जोड़ें तो एनडीए के 106 सांसदों के साथ बिल के समर्थन में आने वाले कुल सांसदों का आंकड़ा एक सौ सैंतीस तक पहुंच जाता है। और उधर यूपीए के बासठ के अलावा गैर यूपीए विरोधियों की संख्या और एक नामित सदस्य को मिलाकर कुल संख्या 107 होती है। वैसे तो राज्यसभा में 245 सीटें हैं, हालांकि मौजूदा सांसदों की संख्या 240 ही है, क्योंकि पांच सीटें खाली हैं, इसलिए राज्यसभा में बहुमत का आंकड़ा 121 का होता है। तो पिक्चर साफ है, बहुमत चाहे ना हो लेकिन 370 हटाने और तीन तलाक से जुड़े विधेयक की तरह ही राज्यसभा में नागरिकता संशोधन बिल की परीक्षा में मोदी सरकार अच्छे नंबरों से पास हो सकती है। लेकिन बात करें अगर नागरिकता संशोधन बिल के बारे में तो इससे देश में क्या प्रभाव पड़ेगा। देश में कहीं ना कहीं इसका विशेष प्रभाव पड़ने वाला है, जहां पर मुस्लिम मुस्लिम जो है इसका आ, समर्थन नहीं कर रही हैं। इसके अलावा कई ऐसी पार्टियां हैं जो इसका समर्थन नहीं कर रही हैं। वहीं जिस तरह से ओवैसी ने यहाँ पर मोदी सरकार पर निशाना साधते हुए आरोप लगाया कि सरकार जो है वो मुस्लिमों से नफरत करती है। इस तरह की अगर बातें की जाए तो नागरिकता संशोधन बिल से जो है संसद में हंगामा तो मच रहा है, इसके साथ ही राज्यसभा में अब देखना दिलचस्प होगा कि आखिर इस बिल पर क्या यहाँ पर रिजल्ट सामने आता है। हालांकि मोदी इन सब की आंकड़े की बात की जाए तो मोदी सरकार अच्छे नंबर से पास तो हो सकती है, लेकिन यहाँ पर हो सकता है कि गेम पलट भी जाए, क्योंकि यहाँ पर अगर जित जितने का आंकड़ा हमने बताया और उस उतने के आंकड़े में से कई लोग इसके खिलाफ चले जाते हैं तो गेम पलट सकता है। खैर, आपको ये जानकारी कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर बता सकते हैं और आगे तमाम जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।